Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, ghatna Chakra Current Affairs Pointer 2022 को हम लोग कवर कर रहे हैं, जैसा कि आप चैनल पर देख रहे होंगे, जो कि UPDATED है 1 जनवरी 2022 से लेकर के 30 सितंबर 2022 तक। जो भी अपकमिंग एग्जाम है उनके लिए अति महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स मैगजीन है। और अभी तक हम लोगों ने राष्ट्रीय परिदृश्य पार्ट वन में कंप्लीट किया है। टोटल पार्ट सात में हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे, तो सात भागों में ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, part one, part two, part three इस करके आप देखेंगे। तो आज की इस वीडियो में यहाँ से पेज नंबर पैंसठ से लेकर के सड़सठ तक है दिया हुआ है, जो कि तीन पेज का उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स है। वन लाइनर फैक्ट हम लोग इसको कवर करते हैं इस वीडियो। दो से तीन दिन में टारगेट इसको कंप्लीट करना किसी भी हाल में, क्योंकि पेट का एग्जाम भी पंद्रह और सोलह अक्टूबर को निर्धारित किया गया है। बाकी जो भी अपकमिंग है आर ओ ए आर ओ उन सभी के लिए तो महत्वपूर्ण होगा ही। तो आइए दोस्तों फटाफट स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। पहला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में चार नई नगर पंचायत बनाने का निर्णय 6 सितंबर 2022 को लिया गया है। तो चार नई जो नगर पंचायत वो कौन कौन सी हैं? तो अयोध्या में कामाख्या, देवरिया में हेतिमपुर, कुशीनगर में मथौली और फर्रुखाबाद में संकिसा नगर पंचायत बनाने का निर्णय लिया गया है। केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी है? लॉजिस्टिक पार्क उत्तर प्रदेश में कहां पर होगा? याद रखिएगा चुनार मिर्जापुर में। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की किस केंद्रीय जेल में कैदियों को परोसे जाने वाले उच्च गुणवत्ता वाले खाने को फाइव स्टार रेटिंग प्रदान की गई है? तो यह फतेहगढ़। किस केंद्रीय जेल में? फतेहगढ़ केंद्रीय जेल में। यह रेटिंग किसके द्वारा प्रदत्त की गई है? तो भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण F S S A I के द्वारा। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा वर्ष 2021 के प्रमुख पुरस्कार सम्मान प्राप्तकर्ता निम्नलिखित दिए गए हैं। महत्वपूर्ण यहाँ पर तथ्य है पुरस्कार। तो भारत भारती सम्मान अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, जो कि डॉक्टर रमानाथ त्रिपाठी को मिला हुआ है और पुरस्कार की जो राशि है वह आठ लाख रुपए है। तो दिल्ली से है ये। इसके बाद लोहिया साहित्य सम्मान है, जो कि बुद्धिनाथ मिश्र को दिया गया है, देहरादून से है और पुरस्कार जो राशि है पाँच लाख रुपए होती है। हिंदी गौरव सम्मान है, जो कि डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल को हरियाणा के इनको दिया गया है और पुरस्कार राशि पाँच पाँच लाख रुपए सबकी है, जबकि भारत भारती की आठ लाख रुपए है। इसके अलावा महात्मा गांधी साहित्य सम्मान किसको दिया गया है? तो डॉक्टर विश्वास किशन पाटिल, जो कि महाराष्ट्र के, उनकी पुरस्कार जो राशि है वह पाँच लाख रुपए है।
अवंतीबाई साहित्य सम्मान, अवंतीबाई साहित्य सम्मान किसको दिया गया है? डॉक्टर ओम प्रकाश मिश्रा को, और यह लखनऊ से है। इनकी पुरस्कार राशि कितनी? पाँच लाख रुपए। अटल बिहारी वाजपेयी साहित्य सम्मान किसको मिला है? तो हृदय नारायण दीक्षित को, और इसकी जो पुरस्कार राशि है पाँच लाख रुपए है। अगला है आपका प्रदेश के किस जिले में Indo Israel Indo Israel centre of excellence for vegetables का शिलान्यास कहाँ पर किया गया है? आठ अगस्त 2022 को, तो यह मिर्जापुर में। ठीक है, तो चुनार मिर्जापुर जहाँ पर लॉजिस्टिक पार्क की बात की गई है, मिर्जापुर चुनार में। ठीक है, तो यहाँ पर ही जो है Indo Israel centre of excellence for vegetables का शिलान्यास भी किया गया है मिर्जापुर में। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का बाल साहित्य सम्मान 2021 किस योजना के अंतर्गत घोषित किया गया है? तो इस योजना का नाम है बाल साहित्य संवर्धन योजना। सुभद्रा कुमारी चौहान महिला बाल साहित्य सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो ये हैं बिमला रस्तोगी दिल्ली की, तो इनको सुभद्रा कुमारी चौहान महिला बाल साहित्य सम्मान मिला है। वहीं पर सोहन लाल द्विवेदी बाल कविता सम्मान से सम्मानित होने वाले अजय कुमार उर्फ डॉक्टर अजय प्रसून लखनऊ को। इसके बाद है अमृतलाल नागर बाल कथा सम्मान से सम्मानित होने वाले ममता नौगरैया बदायूं की हैं और शिक्षार्थी लाल चिकित्सला सम्मान से शिक्षार्थी लाल चित्रकला सम्मान से सम्मानित होने वाले शिव आशीष शर्मा अलीगढ़ से, लल्ली प्रसाद पांडे बाल साहित्य पत्रकारिता सम्मान से सम्मानित होने वाले संजय वर्मा गोरखपुर से हैं। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश ने एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यह डेलाइट इंडिया के साथ। इस लक्ष्य को प्राप्त करने की जो तय सीमा रखी गई है वह वर्ष 2027 है। तो यूपी करंट अफेयर्स अति महत्वपूर्ण तथ्य क्या होगा कि उत्तर प्रदेश सरकार का एक ट्रिलियन डॉलर जो पानी की अर्थव्यवस्था प्राप्त करने का जो टारगेट है वो कब तक है दोस्त? तो वर्ष 2027 तक। ठीक है, तो जैसे आप जानते हो इलेक्शन के टारगेट रख दिए जाते हैं, तो भाई 2022 में चुनाव हुआ, फिर 27 में होगा, तो सिंपल सी बात इस तरह याद रखिएगा, आने वाले इलेक्शन की बात की गई है। ई कॉमर्स पोर्टल के माध्यम से शहर के कारीगरों और बुनकरों के उत्पादों को वैश्विक मंच पर लाने हेतु किसके मध्य समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है? तो यह वाराणसी जिला प्रशासन और फ्लिपकार्ट के बीच में। प्रदेश के सरकारी कर्मियों की सेवा संबंधी विवादों का निपटारा करने के उद्देश्य से किस कार्यालय भवन का शिलान्यास 27 जुलाई 2022 को किया गया है? तो केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण लखनऊ पीठ का शिलान्यास किया गया है।
अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन वैश्य महासम्मेलन का आयोजन मथुरा में जुलाई 2022 में किया गया है। उत्तर प्रदेश सतत विकास रिपोर्ट 2022 का लोकार्पण किसके द्वारा तय किया गया है? आनंदीबेन पटेल। कौन है ये? तो राज्यपाल हैं। इस रिपोर्ट को किसके द्वारा तैयार किया गया है? लखनऊ विश्वविद्यालय के विकास विज्ञान संस्थान एवं अर्थशास्त्र विभाग द्वारा। तो यदि एग्जाम में पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश सतत विकास रिपोर्ट किसके द्वारा निम्नलिखित से तैयार किया गया है, तो याद जरूर रखिएगा लखनऊ यूनिवर्सिटी के अंतर्गत विभाग है विकास विज्ञान संस्थान एवं अर्थशास्त्र। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किसके द्वारा 16 जुलाई 2022 को किया गया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। यह उद्घाटन कहाँ से किया गया है? तो जालौन जिले की उरई तहसील के कैथरी गांव से मोदी ने किया है। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की कुल जो लंबाई है वह दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सात किलोमीटर की है। इस एक्सप्रेसवे का जो प्रारंभ स्थान होगा वह भरतकूप चित्रकूट से लेकर के कुदरैल इटावा तक होगा। इस एक्सप्रेसवे में जो शामिल जिले हैं तो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे की जो लंबाई है दो सौ छियानवे दशमलव जीरो सात किलोमीटर है। सो टोटल जो है सात जिलों से होकर यह गुजरेगा। तो भरतकूप चित्रकूट से स्टार्ट होगा, इसके बाद बांदा, हमीरपुर, महोबा, जालौन, औरैया होते हुए कुदरैल इटावा पहुंचेगा। और मोदी ने जिन्हें उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो जालौन का जो उरई तहसील के तहत कैथरी गांव से। अगला प्रश्न है कि भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने किस अवधि के लिए उत्तर प्रदेश के पांच हवाई अड्डों के संचालन और प्रबंधन हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? एक जुलाई 2022 को। तो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने तीस वर्षों के लिए, कितने अवधि के लिए? तीस वर्षों के लिए उत्तर प्रदेश के पांच हवाई अड्डों के संचालन और प्रबंधन हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इन पांच हवाई अड्डों में शामिल जो हवाई अड्डे हैं अलीगढ़, आजमगढ़, चित्रकूट, म्योरपुर और श्रावस्ती। बढ़ते हैं अगले पेज की ओर। अगला प्रश्न बन रहा है कि मिसेस यूनिवर्स डिवाइन 2022 का खिताब किसने जीता है? तो यह पल्लवी सिंह कानपुर की है। Mrs universe Mrs universe divine 2022 का जो आयोजन है वो कहाँ पर किया गया था? तो योसु दक्षिण कोरिया में। जीता किसने है? तो ये कानपुरिया है पल्लवी सिंह। ठीक है। अगला प्रश्न है कि हिंदी की पहली रचना जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, हिंदी की पहली रचना है, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से 26 मई 2022 को सम्मानित किया गया है। तो यह हिंदी जो पहली रचना है, नाम क्या है? रेत समाधि।
यह एक उपन्यास है और इस उपन्यास को किसके द्वारा लिखा गया है? गीतांजल श्री के द्वारा लिखा गया है। इस उपन्यास का अंग्रेजी में जो अनुवाद है वह टॉम ऑफ सैंड किसके द्वारा किया गया है? तो अंग्रेजी जो अनुवाद है वह डेजी रॉकवेल के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है? गीतांजलि श्री के द्वारा। नाम है रेत समाधि, अंग्रेजी में होगा टॉम ऑफ सैंड। किसका किया अनुवाद? तो ये डेजी रॉकवेल द्वारा। गीतांजलि श्री का नाम, गीतांजलि श्री का जो जन्म है वह उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ है? तो यह मैनपुरी जिले में उन्नीस सौ सत्तावन में जन्मी है। अगला प्रश्न है कि शिरोमणि महाराणा प्रताप की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो प्रताप इंटरनेशनल स्कूल कानपुर में। उत्तर प्रदेश गुजरात मैत्री दिवस कार्यक्रम का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो गोमती नगर लखनऊ में। उत्तर प्रदेश गुजरात मैत्री दिवस। उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना 12 मई 2022 को की गई है? किस शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना वाराणसी में की गई है? इस केंद्र की स्थापना के लिए किसके मध्य समझौते ज्ञापन पर आदान प्रदान किया गया है? तो N S D C I international. ठीक है, तो किसके किसके मध्य है? तो यहाँ पर आपको जरूर खासकर याद रखना पेट वगैरह के लिए कि शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की गई तो वाराणसी में। और जो है स्थापना है किसके मध्य समझौता ज्ञापन आदान प्रदान किया गया है? तो N S D C international तथा हिंदुस्तान पोर्ट्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा। यह केंद्र किन दो किन देशों में रोजगार हेतु भारतीय युवाओं को प्रशिक्षण प्रदान करेगा? तो यूनाइटेड अरब अमीरात है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है और खाड़ी देशों में। और इस तरह के पहले केंद्र की स्थापना कहाँ पर की गई थी? इसके पहले 16 अप्रैल 2022 को भुवनेश्वर उड़ीसा में की गई थी। अब कहाँ पर की गई है? तो वाराणसी उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है कि मैं गंगा बोल रही पुस्तक तथा स्पर्श गंगा गीत के लेखक कौन है? तो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक हैं। इस पुस्तक व गीत का विमोचन किसके द्वारा किया गया है? मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि मुख्यमंत्री ने सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारियों को पेंशन का पारदर्शी और परेशानी मुक्त वितरण सुनिश्चित करने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई है? ई पेंशन पोर्टल की शुरुआत की गई है एक मई 2022 को। इस पोर्टल की शुरुआत किस अवसर पर हुआ है? तो एक मई को आप जानते हो इंटरनेशनल लेबर डे, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस के अवसर पर की गई है। अगला प्रश्न है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आर्यावर्त एम आर आई सेंटर का उद्घाटन कहाँ पर किया है? यह गोरखपुर में किया है।
अगला प्रश्न है कि इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता 2020 में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ राज्य का जो पुरस्कार मिला है इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता 2020 में, यह अवार्ड दिया गया है उत्तर प्रदेश को, सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार। वाराणसी ने जल एवं स्मार्ट सिटीज लीडरशिप पुरस्कार श्रेणी में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो यह पहला स्थान हासिल किया जल में, जबकि स्मार्ट सिटीज लीडरशिप में देखेंगे तो स्मार्ट सिटी लीडरशिप में दूसरा है, जल लीडरशिप वाले में पहला है। अगला प्रश्न है कि राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक राउंड वन में उत्तर प्रदेश को किस श्रेणी में शामिल किया गया है? अति महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, अति महत्वपूर्ण प्रश्न। राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक राउंड वन में उत्तर प्रदेश को किस श्रेणी में शामिल किया गया है? तो अचीवर की श्रेणी में शामिल किया गया है, लक्ष्य प्राप्तकर्ता की श्रेणी में। इस सूचकांक में प्रदेश को यानी उत्तर प्रदेश को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो तेरहवां स्थान प्राप्त हुआ है राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक राउंड वन में। कितना? तेरहवां स्थान। श्रेणी कौन सी है? अचीवर लक्ष्य प्राप्तकर्ता श्रेणी में। सूचकांक का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो यह सूचकांक जो है वो नीति आयोग के द्वारा। अगला प्रश्न है कि राज्य सरकार ने प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है? राज्य सरकार ने प्रदेश के किस शहर में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र एनसीडीसी की स्थापना को मंजूरी प्रदान की है? तो एनसीडीसी जो होगा वह उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। अगला प्रश्न है कि जेम पोर्टल से संबंध जेम पोर्टल से की गई खरीदारी में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो अपना प्यारा उत्तर प्रदेश प्रथम नंबर पर है, प्रथम स्थान पर है। अगला है मुख्यमंत्री द्वारा मुख्यमंत्री आरोग्य मेला। कौन सा मेला? मुख्यमंत्री आरोग्य मेला का शुभारंभ कहाँ से किया गया है? यह गोरखपुर से किया गया है। कहाँ पर दोस्तों? गोरखपुर में, ठीक है। तो मुख्यमंत्री आरोग्य मेला, वहीं पर जेम जेम जो पोर्टल है यानी गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस से खरीदारी करने में राज्य कौन सा टॉप पर है? तो उत्तर प्रदेश है। मुख्यमंत्री आरोग्य मेला प्रदेश के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में आयोजित किया जाएगा। कब? हर रविवार को, प्रत्येक रविवार को प्रदेश के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में। मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान का शुभारंभ कहाँ से 4 अप्रैल 2022 को किया है?
मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान का शुभारंभ 4 अप्रैल 2022 को कहाँ से किया है? श्रावस्ती से किया है। कहाँ से किया है दोस्तों? श्रावस्ती, ठीक है। तो जो बच्चे बैग लेके जाते हैं उनको बोला जाता है बेसिकली बस्ता, ठीक है। इस तरह थोड़ा दिमाग दिमाग में रखना, याद करने का तरीका। स्कूल चलो अभियान पूछा जाता है कहाँ से किया गया है, तो बस्ता लेके चलना है स्कूल, झोला ले बैग लेकर के, बस्ता बस्ती श्रावस्ती, इस तरह थोड़ा दिमाग में रखना। श्रावस्ती, ठीक है, बस्ती नहीं, Shravasti. Champions of change delta ranking CCDR March 2022 के अनुसार कृषि और जल संसाधन क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के किस जिले ने दूसरा स्थान हासिल किया है? तो उत्तर प्रदेश का जिला है चित्रकूट। इस रैंकिंग की घोषणा किसने की है? तो नीति आयोग के द्वारा घोषणा की गई। Champions of change delta ranking Uttar Pradesh का कौन सा जिला दूसरे स्थान पर रहा है? तो यह है चित्रकूट, जो कि नीति आयोग के द्वारा यह रैंकिंग जो है वो जारी की गई है। अगला प्रश्न है, इसको तो आप कई बार पढ़ चुके होंगे, वैक्यूम आधारित सीवरेज अपनाने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? तो अति महत्वपूर्ण प्रश्न है और यह आगरा उत्तर प्रदेश का है। अगला है कि लोक निर्मला सम्मान 2022, लोक निर्मला सम्मान 2022 से राज्यपाल आनंदीबेन पटेल द्वारा किसे सम्मानित किया गया है? तो यह पद्म भूषण से सम्मानित होने वाली नहीं, और ये जानते हो लोक गायिका है कि शारदा सिन्हा कि बिहार से हैं, इन्हीं को जो है वो प्रोवाइड किया, प्राप्त हुआ, प्रदान किया गया है। वर्ष 2021 की लोक निर्मला सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? मतलब पिछला जो किया गया था तो 22 में जो है ये शारदा सिन्हा है, 2021 में ये पद्मश्री रहे हैं गुलाबो सपेरा राजस्थान से पाने वाले। वहीं पर 2022 लोक निर्मला सम्मान 2022 समारोह का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो सांस्कृतिक संस्था सोन चिरैया द्वारा, ठीक है। बाकी लोक निर्मला जो सम्मान है जानते हो वर्ष 2020 में ही स्टार्टिंग हुई है दोस्त, ठीक। तो प्रशस्ति पत्र अपना और 1 लाख रुपए प्रदान किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाम देख रहे हो, सोन चिरैया सांस्कृतिक संस्था। अगला प्रश्न है कि तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार समारोह में उत्तर प्रदेश को कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार प्राप्त करने वाला उत्तर प्रदेश पहला स्थान है। उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? पहला स्थान है। प्रदेश को यह पहला पुरस्कार किस श्रेणी में दिया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में। तो तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा किसे प्राप्त हुआ है? अपने प्यारे उत्तर प्रदेश को। वहीं पर उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ जिले का प्रथम पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? तो मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश को।
उत्तरी क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ गांव पंचायत पूछा जाता है तो इसका तीसरा पुरस्कार बलुआ वाराणसी को प्राप्त हुआ है, सर्वश्रेष्ठ गांव पंचायत। सर्वश्रेष्ठ जिला उत्तरी क्षेत्र का तो मुजफ्फरनगर होगा। सर्वश्रेष्ठ राज्य की बात की जाएगी तो अपना प्यारा उत्तर प्रदेश होगा, तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार में। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की 18वीं विधानसभा का निर्विरोध अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो सतीश महाना को। हिंदी साहित्य सम्मेलन के वार्षिक अधिवेशन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो प्रयागराज उत्तर प्रदेश में किया गया है। हिंदी साहित्य सम्मेलन का वार्षिक अधिवेशन 12 से 13 मार्च 2022 को। यह अधिवेशन का कौन सा संस्करण रहा है? तो यह इस अधिवेशन का जो है तिहत्तरवां संस्करण रहा है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की किन महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आरती राणा वर्ष 2020 में, वहीं पर दूसरा नीरजा माधव 2021 का। तो 2020 का पाने वाली आरती राणा, 2021 के लिए नीरजा माधव को 8 मार्च 2022 को, 8 मार्च को आप जानते हो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, जबकि आप 13 फरवरी को हर साल सरोजिनी नायडू वाले जन्मदिवस पर आप क्या मनाते हो? राष्ट्रीय महिला दिवस। तो 8 मार्च रहा है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, उसी अवसर पर रहा होगा तो नारी शक्ति पुरस्कार से पाने वाली आरती। तो 2020 आरती और 2021 नीरजा माधव। तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा यह सम्मान किस अवसर पर प्रदान किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च। नारी शक्ति कौन कौन? तो नारी शक्ति, शक्ति क्या? आरती उतारोगी शक्ति माता, माता जी की, और उसके बाद नीरजा। तो दो याद रखना, 2020 शक्ति आरती और 2021 नीरजा। चलिए भाई, अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में देश का पहला ग्रीन बूथ कहाँ बनाया गया? देश का पहला, देश का पहला ग्रीन बूथ कहाँ? लखनऊ में। चलिए अंतिम पेज है। प्रश्न है दोस्त कि रोबोट के माध्यम से बच्चों को ऑपरेशन करने वाली उत्तर प्रदेश की पहली संस्था कौन सी है? तो Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science S PGI Lucknow. तो शॉर्ट में लोग पीजीआई पीजीआई बोल देते हैं ना, यस पीजीआई लखनऊ। छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर की इंक्यूबेटेड कंपनी जिसने अत्याधुनिक स्वदेशी सर्च इंजन का विकास किया है, यह भारत टेक ने। इस सर्च इंजन का नाम क्या है? भारत सर्च नाम है।
अगला प्रश्न है कि नोएडा सेक्टर चौवन की डंपिंग ग्राउंड को किस परियोजना के तर्ज पर समुद्री बीच के रूप में विकसित किया जा रहा है? वेस्टलैंड टू वेटलैंड। इसके, इसे किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है? तो नोएडा प्राधिकरण के द्वारा विकसित किया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश दिवस प्रतिवर्ष 24 जनवरी को मनाया जाता है। यदि पूछा जाता है कि पहली बार क्यों कब मनाया गया था, तो योगी जी मुख्यमंत्री बनते हैं वर्ष 2017 में, तो मई में घोषणा कर दी जाती है। प्रस्ताव पर राम नाईक जो राज्यपाल रहे तत्कालीन, उनके द्वारा प्रस्ताव किया गया और पारित हुआ भाई। तो वर्ष 2018 में पहली बार जो है मनाया गया है उत्तर प्रदेश दिवस। बाकी 24 जनवरी जानते हो, 24 जनवरी भाई 24 जनवरी ही क्यों? क्योंकि 24 जनवरी 1950 को क्या है, उत्तर प्रदेश नाम रखा गया था। उत्तर प्रदेश पहले जानते क्या नाम था उत्तर प्रदेश से पहले? संयुक्त प्रांत हुआ करता था, यूनाइटेड प्रोविंस। तो उत्तर प्रदेश नाम जो है रख दिया गया 24 जनवरी 1950, इसीलिए आप 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस मनाते हो। आगे बढ़ते हैं फटाफट दोस्त। गणतंत्र दिवस 2022 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में कई बार पढ़ चुके उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान रहा है? उत्तर प्रदेश की झांकी किस विषय पर आधारित थी? एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम। अगला प्रश्न है कि मैनपुरी स्थित सैनिक स्कूल का परिवर्तित नाम क्या है? तो सिंपल सी बात, देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस रहे सी जनरल बिपिन रावत सैनिक स्कूल कर दिया गया है। मुख्यमंत्री ने नोएडा में स्थापित शूटिंग रेंज का नामकरण किस ख्यातिलब्ध निशानेबाज के नाम पर किया है? तो चंद्रो तोमर, है ना, शूटर दादी। कौन? चंद्र चंद्रो तोमर। तो नोएडा में स्थापित शूटिंग रेंज का नामकरण किस ख्यातिलब्ध निशानेबाज के नाम पर किया गया है? चंद्रो तोमर। कौन है? शूटर दादी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय का शिलान्यास कहां पर किया गया है? 2 जनवरी 2022 को सरधना मेरठ में। भारत के किस राज्य में पहली पेशेवर पैरा बैडमिंटन अकादमी का शुभारंभ किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। हाल ही में चर्चा में रही बकरी के सिर वाली योगिनी की पत्थर की मूर्ति का संबंध किस जिले से है? तो खासकर एंशिएंट हिस्ट्री के लिए भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। और यह जो है बकरी के सिर वाली योगिनी की पत्थर की मूर्ति, बकरी के सिर वाली योगिनी की पत्थर की मूर्ति का संबंध किस जिले से है? तो यह बांदा से है। कहाँ से है? बांदा। अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री ने किस आईआईटी संस्थान में ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री लॉन्च की है? यह कानपुर ठीक है, तो that time election time रहा, अट्ठाईस दिसंबर आए ही रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा ब्रह्मोस एयर स्पोर्ट्स क्रूज मिसाइल निर्माण इकाई और डीआरडीओ के रक्षा प्रौद्योगिकी परीक्षण केंद्र की आधारशिला कहां पर 26 दिसंबर 2021 को रखी गई है? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। प्रधानमंत्री ने अमूल की बनास काशी संकुल परियोजना का शिलान्यास 23 दिसंबर 2021 को वाराणसी, उत्तर प्रदेश में किया है। मुख्यमंत्री ने निपुण भारत निगरानी केंद्र का उद्घाटन 19 दिसंबर 2021 को गोरखपुर में किया है। उत्तर प्रदेश के पहले उद्यमिता केंद्र मेडटेक का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो यह एसजीपीजीआई लखनऊ में किया गया है। किसका? भारत का पहला उद्यमिता केंद्र मेडटेक। तो मेडटेक का उद्घाटन कहां पर किया है? तो एसपीजीआई लखनऊ में। प्रदेश सरकार ने देश के सबसे बड़े हेलीपोर्ट को कहां बनाने का प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है? देश का सबसे बड़ा हेलीपोर्ट कहां पर बनेगा? तो यह नोएडा में होगा। मुख्यमंत्री ने प्रयागराज में स्थापित किए जा रहे राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय का नामकरण किस नाम से करने की घोषणा की है? तो यह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि प्रथम राष्ट्रपति रहे। तो जो मुख्य यानी कि राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय कहाँ पर होगा? तो विधि विश्वविद्यालय, सिंपल सी बात विधि, ठीक है। तो न्यायालय अपना कहाँ है? प्रयागराज इलाहाबाद में, तो यहीं पर होगा। नाम क्या होगा? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और शिलान्यास क्योंकि राष्ट्रपति ही करने आए थे कोविंद साहब। आगे देखते अंतिम पेज है और इस लाइन को कंप्लीट करके पूरा UP special current affairs complete हो जाएगा। 25 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री ने किस हवाई अड्डे का शिलान्यास किया है? तो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का। भारत का पहला नेट जीरो उत्सर्जन एयरपोर्ट होगा नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। झांसी में अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क का झांसी में ultra mega solar power park का शिलान्यास किया गया है और उसकी जो क्षमता है वह 600 मेगावाट की है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने किस पार्क का लोकार्पण किया है? तो अटल एकता पार्क झांसी में। तो यदि एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि अटल एकता पार्क कहाँ होगा, तो लोकार्पण कहाँ पर किया गया है? झांसी। वहीं पर ultra mega solar power park का शिलान्यास कहाँ पर किया गया है? तो झांसी। 600 मेगावाट क्षमता वाला है। 19 नवंबर 2021 को प्रधानमंत्री ने महोबा उत्तर प्रदेश की किन विकास योजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो अर्जुन सहायक परियोजना, रतौली बियर परियोजना, भावनी बांध परियोजना, मझगांव चिल्ली स्प्रिंकलर परियोजना।
इन परियोजनाओं से लगभग पैंसठ हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी, जो इन जिलों को जो है वो लाभान्वित करेगी। कौन कौन से जिले हैं? महोबा, हमीरपुर, बांदा और ललितपुर। अगला प्रश्न है कि लखनऊ को गाजीपुर से जोड़ने वाले पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन 16 नवंबर 2021 को मोदी ने करवाल खेरी सुल्तानपुर से किया है। कौन सा? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। कब? 16 नवंबर 2021 को। कहाँ से? तो करवाल खेरी सुल्तानपुर से। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे देश का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे है और इसकी लंबाई 341 किलोमीटर की है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे चौदसराय गांव जिला लखनऊ से प्रारंभ होकर हैदरिया गांव जिला गाजीपुर में समाप्त होता है। तो लखनऊ टू गाजीपुर की बात करता है। टोटल नौ जिले होंगे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, 341 किलोमीटर लंबा। लखनऊ से स्टार्ट करोगे तो इस तरह टोटल नौ डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे लंबाई कितनी? 341 किलोमीटर। कहाँ से? हैदरिया गांव गाजीपुर तक जाएगा। चौदसरा चौदसराय लखनऊ से स्टार्ट होगा। चलिए अगला प्रश्न है कि वाणिज्यिक वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जारी लीड्स लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2021 में उत्तर प्रदेश को कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? तो उत्तर प्रदेश वाले लॉजिक लगाने में पीछे नहीं होते, सिक्स सेंस छठी रैंक होगी, इस तरह याद रखिएगा। लॉजिस्टिक पार्क अभी पढ़ के आ रहे हो आप, चुनार मिर्जापुर में बात की गई है अनुप्रिया पटेल की द्वारा, ठीक है। कहाँ पर? चुनार मिर्जापुर में। और लीड्स लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक में उत्तर प्रदेश का रैंक कौन सा है? छठी रैंक है। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैजाबाद जंक्शन का नाम परिवर्तित कर नया नाम क्या कर दिया है? Ayodhya cantt railway station. Uttar Pradesh के अयोध्या में कोरिया की रानी के नाम से एक पार्क का उद्घाटन नवंबर 2021 में किया गया है। तो नाम है हे ह्वांग ओके मेमोरियल पार्क। अगला है कि उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में उत्पादित किस प्रसिद्ध आम को भौगोलिक संकेतक प्रदान किया गया है? रतौल आम को। किसको? रतौल। तो रतौल आम को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। उत्तर प्रदेश के किस जिले से संबंधित होगा? बागपत जिले से। प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी द्वारा राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास चौदह नवंबर चौदह सितंबर 2021 को कहाँ से किया गया है? अलीगढ़ किया गया है। जीव विज्ञान का नोबेल कहा जाने वाला सोलहवां वार्षिक बहलर कछुआ संरक्षण पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो भारतीय जीव विज्ञानी शैलेंद्र सिंह को।
अंतिम प्रश्न है दोस्त, केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के किन दो शहरों में औद्योगिक क्लस्टर विकसित करने की अनुमति प्रदान की है? तो उत्तर प्रदेश का कौन सा दो शहर है जहां पर औद्योगिक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की बात की जा रही है, औद्योगिक क्लस्टर, ठीक है, गलियारा। तो यहाँ पर जो होगा ये आगरा और प्रयागराज में बात की गई है। आगरा और प्रयागराज औद्योगिक क्लस्टर कहाँ होगा? आगरा और प्रयागराज। और इन्हीं के साथ आपका पूरा का पारा जो यूपी स्पेशल रहा है, वन लाइनर फैक्ट कंप्लीट हो जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। Thanks for watching.